धनतेरस पर क्या खरीदे, जाने पूजा विधि और खरीदारी का शुभ मुहूर्त। हर साल कार्तिक मास के कृष्ण पक्ष की त्रयोदशी तिथि को धन त्रयोदशी या धनतेरस मनाई जाती है। इस साल धनतेरस 10 नवंबर 2023 को मनाई जाएगी। इस दिन धन्वंतरी देव, कुबेर देवता, श्री गणेश और मां लक्ष्मी की पूजा की जाती है। आइए जानते हैं क्यों मनाते हैं धनतेरस एवं इसकी पूजा विधि और शुभ मुहूर्त क्या है। सबसे पहले आपको बताते हैं कि क्यों मनाई जाती है धनतेरस। पौराणिक कथाओं के अनुसार समुद्र मंथन के दौरान भगवान धन्वंतरी अपने हाथों में अमृत का कलश लेकर बाहर निकले थे। जिस दिन भगवान धन्वंतरी समुद्र मंथन से प्रकट हुए, उस दिन कार्तिक मास के कृष्ण पक्ष की त्रयोदशी तिथि थी। कहा जाता है, जो साधक धनतेरस के दिन देवी लक्ष्मी, धन कोषाध्यक्ष कुबेर और भगवान धन्वंतरी की पूजा पूरे विधि विधान से करता है, उसे सुख समृद्धि मिलती है। अब जानते हैं कि धनतेरस पर क्या खरीदना शुभ मानते हैं। धनतेरस के दिन सोना, चांदी या पीतल के बर्तन खरीदें। धनतेरस के दिन स्टील के बर्तन खरीदना शुभ नहीं माना जाता है। हो सके तो खाली बर्तन को घर न लाएं। बर्तन में सफेद मिठाई, खीलें जिसे धान का लावा भी कहते हैं, रखकर ही घर में लेकर आएं। लक्ष्मी जी, गणेश जी की मूर्ति, स्फटिक का यंत्र खरीद सकते हैं। झाड़ू को लक्ष्मी का प्रतीक माना जाता है। धनतेरस के दिन नए झाड़ू को घर लाएं और दिवाली के दिन इस झाड़ू की पूजा भी करें। ऐसा करने से नकारात्मक शक्तियां घर से जाएंगी व घर में लक्ष्मी का आगमन होगा। धनतेरस के दिन नमक के पैकेट को घर लाएं, इसे दीपावली के दिन उपयोग करें। नमक खरीदने से कहते हैं कि साल भर धन का अभाव नहीं होता है। दीपावली के दिन इसी नमक से पोंछा लगाने से दरिद्रता दूर होती है। धनिया धन का प्रतीक है, इसलिए धनतेरस पर धनिया खरीद कर लाएं और लक्ष्मी पूजन के समय इसका भी पूजन करें। इस दिन कौड़ी, गोमती चक्र, लौंग इलायची, गांठ वाली हल्दी, नया पर्स, कपूर, इनमें से जो भी संभव हो खरीदना चाहिए। अब आपको बताते हैं कि धनतेरस के दिन कैसे करें पूजन। इस दिन प्रदोष काल के समय कुबेर देव और धन्वंतरी देव की प्रतिमा स्थापित करें। कुबेर देव और धन्वंतरी देव की प्रतिमा को उत्तर दिशा की ओर स्थापित करें। मां लक्ष्मी व गणेश जी की प्रतिमा को भी स्थापित करें। प्रतिमा के सामने दीप जलाएं, सभी देवताओं को तिलक करें। इसके बाद फल और फूल अर्पित करें। धन्वंतरी देवता को पीले मिष्ठान का भोग लगाना चाहिए। कुबेर देवता को सफेद मिष्ठान का भोग लगाना चाहिए। इस दिन धन्वंतरी स्तोत्र का पाठ करें।